दोस्तों हम अपनी फैमिली के साथ किसी ऐसी जगा घूमना चाते हैं जहां हम और हमारे बच्चे इंजॉय करने के साथ साथ प्रकरती के बारे में भी कुछ सीख सकें और उन्हें हमें ऐसे पिंजरे में नहीं रखना चाहिए लेकिन दोस्तों हमें ये बात बिल्कुल भी नहीं भूलनी चाहिए कि कुछ सिकारी लोग थोड़े से पैसो की लालच में जंगली जानवरों को मार देते हैं जिसकी वज़े से इनकी संक्या दिन पर दिन कम होती जार आजात करने के लिए कुछ भी कर गुजरती हैं और सफल भी होते हैं और आज हम आपसे ऐसे ही कुछ जानवर के बारे में बात करेंगे जो चेड़िया घरों से कई बार भाग चुके हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चनल अन् केज से भागने में सफल हो गया था इस छोटे से जानवर के लिए शहर की गलियां सेफ नहीं थी और इसकी सेफटी के लिए जू में इसकी देखबाल करने वालों ने ट्वीटर पे एक हैश्टेक चला दिया जिसमें लिखा था हम एक मिसिंग रेड पांडा को ढूंड रहे है जिसका नाम रश्टी है और इसे आखरी बार शाम 6 बजे देखा गया था दोस्तो इस पोस्ट की वाइरल होते ही सबी लोग इस रेड पांडा की खोज में लग गए और पास में ही मौजूद रेजिडेंटल एरिया में इसे उस वक्त देखा गया जब यह वहाँ घूम रहा इसकी सूचना जू कीपर को मिलते ही उनकी एक टीम ने मौके पर पहुँचकर इसे वापस उसी जगा लेकर आ गए जहां इसकी जान को कोई खत्रा नहीं था हम बोल्ड पैंग्विन दोस्तो हमारी इस लिस्ट में अगले नंबर पर वो है जिसे चिडिया घर तक वापस लाने में 82 दिन लग गए थे क्योंकि जू कीपर्स को 135 पैंग्विन में से खोई हुई एक पैंग्विन के बारे में उस वक्त पता चला जब किसी ने उन्हें इसकी फोटो भेजी दोस्तो इस पैंग्विन ने जू से भागने के लिए किसी तरह पत्तो की बनी हुई दिवार को पार कर लिया था और टोक्यो में भेने वाली नदी में जाकर रहने लगी थी लेकिन इसे दूसरे जू कीपर्स ने देख लिया था और पैंग्विन कीपर को इसकी जानकरी दे दी थी जिसके बाद इस पैंग्विन को बचाने के लिए एक्सपर्ट को बुलाया गया था जिन्होंने सिचुएशन को हैंडल करने के लिए ये डिसाइड किया था कि हम इसे उस वक्त पकड़ेंगे जब ये सो रही होगी और इसी के इंतजार में टीम को दो मैने तक का वेट करना पड़ा था इसके बाद इसे वापस जू में लाया गया था हो सकता है इन दो मैनों में इस पैंग्विन ने काफी इंजॉय किया होगा लेकिन इसकी जान बचाने के लिए इसे जू में लाना ही सही फैसला था क्योंकि बाहर इसे दूसरे जानवर खा जाते दोस्तो आपके हिसाब से आपके लिए ज़्यादा खतरनाक बात क्या होगी रोड पर टहलता हुआ एक बड़ा सा जंगली जानवर या एक छोटा से जानलेवा जहर से भरा हुआ साप कमेंट करके हमें जरूर बताना वैसे मेरा मानना यही है कि ज़्यादा खतरनाक वो छोटा सा जीव होगा क्योंकि बड़े जानवर को हम असानी से दूर से ही देख सकेंगे लेकिन साप की केस में ऐसा नहीं होगा और वो हमारे जान असानी से ले लेगा न्यूयोक सेटी में मौझूद साप को संदक्षन देने वली एक संस्था ब्रॉंज ने ये खबर दी कि उनकी यहां से एक कोबरा साप भाग गया है ये खबर फैलते ही सारे शहर में डर का महौल फैल गया था जिसके चलते ट्वीटर पे एक अकाउंट भी बन गया था जिसमें लिखा था मैं एक एक अफ्रिकन कोबरा हूँ और मैं ब्रॉंक्स जू से बहार टाउन में घूम रहा हूँ और इसे देखकर कुछ लोग मजाग भी करने लगे पर ये देखते ही देखते सेलिब्रिटी रेप्टाइल भी बन गया था जिसके ट्वीटर पर दो लाग से ज़्यदा फॉलोवर्स हो गय थे इसके गायब होने के 6 दिन बाद इस साप को उसी जू के बहार एक कॉर्नर पर दिखा गया था और इसे पकड़ कर उसी स्थान पर वापस पहुचा दिया गया जहां इसे होना चाहिए था दोस्तो इसके बाद रेप्टाइल एक्सपर्ट ने एक रिपोर्ड जारी की जिसमें लिखा था जितना हम लोग इन साप से डरते हैं उतना ही ये साप भी हम लोगों से डरते हैं अगर किसी साप को भाग जाने या फाइट करने में एक आप्शन चूस करना हूँ तो वो भाग जाना ही चूस करेगा सिरिल रा सी लायन दोस्तो 1979 में सी लायन जिसका नाम सिरिल था अपने हैबिटेट से भागने में कामियाब हो गई थी जो कैनाडा की ओंटेरियो में मौझूद स्टोरी बुक गार्डन जू में रहती थी दोस्तों इबादर सिरिल एरी जिल से तैरते हुए इंटरनेशनल बॉर्डर को भी पार कर गई थी जिससे फाइनली ओहियो में एक बोट हाउस के पास देख लिया गया था जिसके बाद सिरिल को वहां से टोलैडो जू में ले आया गया था जिसके कुछ हफतों बाद उसे वापस केनेडा भीज दिया गया था पर दोस्तों टोलैडो जू वाले चाते तो वो इसे अपने पास ही रख सकते थे क्योंकि कानून के हिसाब से अगर कोई जनवर एक देश से दूसरे देश में चला जाता है तो इस देश की प्रोपर्टी बन जाता है और इस घटना के नौ साल बाद इस सी लाइन की डेथ हो गई थी जिसके बाद उंटेरियो जू अथोरिटी ने इस सी लाइन का स्टैचू अपने जू में बनवा दिया था कैन दा ओरंगुटान दोस्तो हमारी स्लेश्टे में मौझूद सभी जैनवरों में सबसे बड़ा एसके पार्टिस्ट कोई है तो वो ये ओरंगुटान है 1971 में पैदा हुआ ये ओरंगुटान अस्ती के दशक में जू से भागने की अपने इस स्किल से काफी ज़दा फेमस हो गया था लेकिन ये अपने केज से निकलने के बाद इस सैंडिगो जू में ही घूमता रहता था और ये किसी भी टूरिस्ट को नुफसान नहीं पहुचाता था शायद इसे पता था कि यहां से दूर जाना इसके लिए खतरनाक साबित हो सकता है जिससे इसकी रखवाली करने वाले जल्दी इसे पकड़ कर इसको वापस हैबिटेट में भेज देते थे पर दोस्तों ये हर बार वहां से भागने में कामियाब हो जाता था जिससे परिशान होकर जू अथार्टी ने एक पत्थर की दिवार बनाने के लिए 40,000 डॉलर खर्च कर दिये थे लेकिन इसका भी इस पे कोई फाइदा नहीं हुआ और ये बंदर इस दिवार से भी भागने में सफल हो गया था और दोस्तो यही करते करते कुछ साल बाद साल 2000 में इसके डेथ हो गई थी दोस्तो अगर आपके पास कोई कैट या कुटा है तो आपको पता ही होगा अगर ये भागने पर आ जाएं तो कोई न कोई रास्ता ढोणी लेते हैं और भागने में सफल हो जाते हैं नॉर्मले कुटे तो घर में ही रहते हैं पर अगर आप गेट बंद करना भूल जाएं तो फिर इनका घर में मिलना लगभग नामुंकी नहीं होता है और इनी की तरह ही इनके रिलेटिव वर्जीनिया वॉल्फ लॉस अंजलेस में मौजुद जू से भागने में सफल हो गए थी दोस्तो वैसे तो कुटे की तरह ही भेडिये भी पेड़ पर नहीं चड़ सकते पर वर्जीनिया में ये स्केल डेवलप हो गई थी और ये जंगल में रहने के लिए खुद को ऐसा बना चुकी थी इसके बाद जू अथोर्टे ने लॉस अंजलेस के ग्रिफित पार्क को इन वॉल्फ के लिए सबसे बड़े घर के तौर पे रिजर्व कर दिया था और दोस्तों तब से ही अथोर्टी इन वॉल्फ को लगतार ट्रैक भी कर रही है और अब ये भेड़िये अराम से इस पार्क में रहते हैं और अपनी लाइफ को इंजोई कर रहे हैं हम भी यही आशा करते हैं कि यह ऐसे ही सर्वाइव करते रहें और किसी भी इंसान को कोई नुकसान ना पहुचाएं दोस्तो ऐसा लगता है जैसे लोस अंजलस के इस चिडिया घर ने जानवरों को भागने की छूट दे रखी हो दोस्तो इस चिडिया घर से 1990 से 2000 के बीच में 35 जानवर भागने में कामियाब हो गए थी और इन्हें में से एक है एवलेंट गोरिला जो की चार बार भाग चुका है और इस काम में इसकी मदद इसके दोस्त जिम गोरिला ने की थी दोस्तो ये काफी क्रियेटिव है और ये अपनी स्किल के बदुलत भागने में काफी बार सफल भी हो चुका है एक बार तो ये अपने दोस्त जिम की पीट पर चड़कर दिवार को कूट के निकल गया था और कई बार ये भागने के लिए दरवाजे पे लगे ताले को भी अपने मजबूत हाथों से तोड़ देता है और हैंडल को खोल कर भार निकल जाता है दोस्तो इसकी अलावा इसे आजाद होने के बाद दूसरे जनवर जैसे हाती और जिराफ को घूरते हुए भी पाया गया है जैसे ही उनको पिंजरे में देखकर कुछ सोच रहा हो और उनसे भी भाग चलने को कह रहा हो ताटियाना दा टाइगर दोस्तो हमारी इस लिष्ट में अगली स्टोरी टाटियाना टाइगर और तीन विजिटर की है जो कि 2007 में इस जू में आये थे और तबी एक ऐसी घटना हो गई थी जिसके बारे में किसी को भी कोई अंदाजा नहीं था और दोस्तो ये घटना उस वक्त होई थी जब जू बंद था पर ये विजिटर किसी तरह से अंदर चले गए थी और उसी समय एक टाइगर अपने बारे से निकल कर भार आ गया था और इन लोगों पर हमला कर दिया था जिससे इन में से एक की तो मौके पर ही मौत हो गई थी और बाकी दोनों को रेस्क्यू टीम ने हतियार की मदद से बचा कर हॉस्पिटल पहुँचाया था इसके बाद इन तूरिष्टों को चार दिन तक हॉस्पिटल में ही एड्मिट रहना पड़ा था दोस्तो रेस्क्यू टीम ने इन विजिटर को बचाने के बाद टाइगर को शूट कर दिया था जिससे फ्यूचर में ऐसा हमला दोबारा ना हो दोस्तो इस हाथसे के लिए कुछ लोग जू सिक्यूरिटी को बलेम करती हैं जिनकी लापरवाही से एक इनसान रो टाइगर की मौत हो गई पर कुछ लोग विजिटर को ही दोसी मानते हैं जो जू बंध होने के बाद भी उसमें गए थे दा राइनो दोस्तो 1996 में एक सफिद राइनो अपने एंकलोजर से भाग कर एक हाईवे पर आ गया था और उसने पसू पालन की एक टीम को मारने की कोशिश भी की थी जो इस राइनो पर डॉट्स यूज़ करना चाते थे इस राइनो को कुछी दिनों पहले एकडीनो जू में लाया गया था जहां से यह आजाद होना चाता था दोस्तो इन राइनो में इतनी ताकत होती है कि ये दूसरे मेल राइनो से लड़ाई करते वक्त इस्टील की पाइप को भी तेना कर सकते हैं जू से भागने के बाद इसे US Highway 90 पर सुबे 4 बजे देखा गया था जिसके बाद पसू पालं की एक टीम ने आकर इसे पकड़ना चाहा पर ये उन्हें भी मार कर भाग रहा था लेकिन दोस्तो फाइनली राइफल की मदद से इस राइनो को भीहोस किया जा सका और वापस उसी जू में भेज दिया गया जहां इसको किसी भी चीज से कोई खतरा नहीं था और इसे खाने के लिए किसी दूसरे राइनो से लड़ने की जरूरत नही थी दोस्तो इस लिस्ट को कम्पलीट करने से पहले हम आपको एक या दो नहीं बलकि तीन जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि एक ही दिन में एक ही जू से भाग गए थे 1964 में एक जू कीपर को एक कॉल आई जिसमें उसे बताया गया कि उसके जू से जंगली भैंस भाग गई है जिनें बाद में पुलिस ने पकड़ लिया था और फिर इसके कुछ ही दिर बाद एक और ऐसी कॉल आई जिसमें उन्हीं पता चला कि चिडिया घर का एक भारी भरकम हिपो भाग कर शेहर की गलियों में घूम रहा है दोस्तो इस हिपो को पकड़ कर वापस जू में लाते कि इससे पहले ही एक बकरी भी जू को छोड़ कर चली गई थी जिससे वापस लाने में जू कीपर्स को काफी दौर धूप करनी पड़ी थी दोस्तो ऐसे किसी भी जानवर का जू से भागने में सफल हो जाने से एक बात तो साफ हो जाती है कि हमारी सेक्योरिटी सिस्टम में अभी कितनी improvement की जरूरत है जिससे हम इनसानों और जू में लाए गए जानवरों को सुरक्षित रख सकें दोस्तो अब आप हमें comment करके बताईए कि क्या आपका कभी पालसो जनवर ऐसे चुपके से भाग कर गया है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दिना और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे दोनों चैनल अन्न टेक हिंदी और अन्न फैक्ट्स हिंदी को सब्सक्राइब करके गंटे को दबा दो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और धासुफ वीडियो के साथ अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद